Hello friends, welcome back to our YouTube channel GKwithme. तो आज के इस क्लास में मैं आपके साथ में डिस्कस करने वाली हूँ htet prt exam के बारे में। मुझे ऐसे बहुत से comment आए थे कि मैम prt का जो सिलेबस है वो आप एक बार डिफाइन करके बता दीजिए। तो मैं अभी आपको पहले ऐसे ही एक बार बता देती हूँ कि कॉमन सेक्शन में क्या आता है, एंड then मैं रिटर्न फॉर्म में इसी वीडियो में ऐड कर दूंगी। फिर आप वो पूरी पीडीएफ देख लेना, साथ साथ वो पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी देखने को मिल जाएगी। उसमें मैं सारा का सारा सिलेबस जो होगा वो टॉपिक वाइज लिख दूंगी, जो जो टॉपिक्स जो है वो आपके इंपॉर्टेंट रहेंगे। मैंने सारा का सारा कॉमन सेक्शन की जो एक वीडियो है वो बना रखी है, htet syllabus के नाम से है वो, उसमें मैंने आपको सारा कॉमन सिलेबस समझा रखा है। जैसे आप सभी को पता है, आपके, आपका चाहे prt का एग्जाम हो, चाहे Tgt का हो, चाहे Pgt का हो, सभी में जो कॉमन सेक्शन है वो सेम रहता है, बस थोड़े से लेवल में चेंज हो जाता है। prt का जो एग्जाम है वो अदर्स एक जो लेवल है उनसे थोड़ा सा ईजी होता है। उनमें जैसे prt का एग्जाम है उसमें थोड़ा बेसिक टाइप में पूछा जाता है, लेकिन Tgt का लेवल थोड़ा सा हाई रहता है और Pgt का उससे भी हाई रहता है। तो मैं आपके साथ में डिस्कस करने वाली हूँ। एक बार मैं आपको बता देती हूँ कि कौन सा कौन सा टॉपिक जो है कितने मार्क्स का आता है, क्या इसमें नेगेटिव मार्किंग होती है, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स जो होते हैं वो न्यू कमर होते हैं, यानी कि जो पहली बार एग्जाम दे रहे होते हैं, लेकिन उन्हें पूरी तरीके से सिलेबस के बारे में नहीं पता होता, लेवल्स के बारे में, नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी, इन सब बातों के बारे में उन्हें नहीं पता होता है। तो पहले मैं एक बार आपको ऐसे ही एक्सप्लेन कर देती हूँ एंड then मैं आपको रिटर्न फॉर्म में बता दूंगी, तो आप उसको भी देख लेना। इसी वीडियो में वो रिटर्न फॉर्म वाली जो पीडीएफ होगी वो मैं मर्ज कर दूंगी, तो आप उसे देख लीजिएगा, क्योंकि वो आपके लिए बहुत यूजफुल रहने वाली है। क्योंकि आपको अगर ऐसा पता लग जाए कि हमें कौन से कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं तो वो हमारे लिए ईजी हो जाता है। फिर हमें ऐसा लगता है कि इनमें से एग्जाम आ जाएगा, क्योंकि जो एचबीएससी है, हरियाणा बोर्ड है हमारा, उसने जैसे डिफाइन सिलेबस नहीं देता है वो, तो डिफाइन नहीं होता तो बच्चे जो है वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन में रहते हैं कि पता नहीं हमें क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है। बट हम प्रीवियस ईयर को एनालाइज करके टॉपिक्स जो हैं वो देख सकते हैं कि कौन से कौन से टॉपिक्स में से क्वेश्चंस आते हैं। तो मैं वही सब आपको एक्सप्लेन कर दूंगी। तो पहले मैं आपको बता देती हूँ, जो आपका एग्जाम है उसमें जो सीडीपी है, सीडीपी आपकी थर्टी मार्क्स की रहती है और सीडीपी जो है वो मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट है। हमारे चैनल पर भी सीडीपी की क्लासेस जो है वो रेगुलर हो रही हैं, अगर आपने नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहां पर आपको 15 टू 16 क्लासेस जो है सीडीपी की देखने को मिल जाएंगी, क्योंकि सीडीपी मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है और 30 मार्क्स जो है वो आपके कम नहीं होते हैं। आपको एक एक मार्क्स जो है ना वो ऐसे लेना पड़ता है, मतलब बहुत कई बार ऐसा होता है 90 मार्क्स की जगह हम 89 पर अटक जाते हैं, 88 पर अटक जाते हैं, तो हमें बहुत मुश्किल लगती है। तो अगर हम मान लो हमने सारे कंसेप्ट अच्छे से पढ़े हैं, सारे सब्जेक्ट्स अच्छे से पढ़े हैं, तो हम उसे आराम से क्वालिफाई कर सकते हैं। तो सीडीपी आपकी 30 मार्क्स की रहती है, हमारे चैनल पर हो रही है, अगर किसी ने नहीं देखी तो देख सकते हैं।
उसके बाद हम चलते हैं हिंदी इंग्लिश पर। हिंदी भी आपके एग्जाम में 15 मार्क्स की रहती है एंड देन इंग्लिश भी 15 मार्क्स की रहती है। उसके बाद ये हिंदी इंग्लिश का सिलेबस जो है वो मैंने पूरा पीडीएफ से पूरा एक्सप्लेन करके बताया हुआ है। अगर मान लो आपने नहीं देखी है वो वीडियो तो आप प्लेलिस्ट बनी हुई है htet syllabus के नाम से, वहां से जाकर आप चेक कर सकते हैं, आपको वहां पर वो वीडियो आराम से मिल जाएगी। तो हिंदी इंग्लिश का सिलेबस वहां डिफाइन करके मैंने बता रखा है। इसके बाद हिंदी इंग्लिश की बात हो गई, 15 15 मार्क्स का रहता है, यानी कि 30 मार्क्स का ये सेक्शन रहता है आपका। इसके बाद 10 मार्क्स का मैथ होगा, 10 मार्क्स की रीजनिंग होगी एंड 10 मार्क्स की haryana gk होगी। आप बता दीजिएगा अगर आपको haryana gk करनी है तो मैं haryana gk की क्लासेस जो है वो स्टार्ट कर दूंगी। अदरवाइज ई जो prt के लिए ईवीएस की क्लासेस है वो अब हमारे चैनल पर रेगुलर हो रही है, दो क्लासेस हो चुकी हैं, आपके एग्जाम तक आराम से जो ईवीएस का सिलेबस है वो कंप्लीट हो जाएगा। बहुत बड़ी ऐसे बहुत मतलब बहुत ज्यादा सिलेबस भी नहीं है आपका, कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो हर बार एग्जाम में पूछे गए और जो इंपॉर्टेंट होते हैं, उनमें से एग्जाम में क्वेश्चन आने के चांसेस रहते हैं, तो वो सारे के सारे टॉपिक्स मैं आपको कराने वाली हूँ। अगर नहीं देखे हैं तो आप देख सकते हैं। तो इसके साथ जैसे अब 30 मार्क्स का ये सिलेबस हो जाता है तो ये कॉमन सेक्शन जो है आपका ये 90 मार्क्स का रहता है। अब इसके बाद में जो prt है जिसके लिए मैंने ये वीडियो बनाई है, क्योंकि मुझे बहुत सारे स्टूडेंट्स जो थे उन्होंने comment किया था कि ईवीएस का डिफाइन सिलेबस बता दो, ईवीएस में कौन से टॉपिक्स आएंगे ये बता दो। तो ईवीएस की मैं आपको बात कर लेती हूँ, ईवीएस की हम बात कर लेते हैं। ईवीएस में आपको 30 मार्क्स की ईवीएस देखने को मिलने वाली है। इसके साथ साथ 30 मार्क्स का मैथ रहता है, तो मैथ्स और ईवीएस दोनों ही बेसिक लेवल होते हैं, बहुत ज्यादा टफ नहीं होता है। तो आपको अगर आप बेसिक भी कर लेंगे तो भी आपका जो एग्जाम है वो क्वालिफाई हो सकता है। लेकिन मैं तो आपको पूरा का पूरा कंसेप्ट से समझा, समझा रही हूँ, बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करके समझा रही हूँ, ताकि मान लो अगर थोड़ा सा मॉडरेट लेवल आ जाता है या थोड़ा टफ लेवल आ जाता है तो उसमें से भी आपके क्वेश्चंस जो है वो सोल्व होने के चांसेस बढ़ जाए। अभी मैं आपको आगे अब ये पीडीएफ जो है वो मर्ज करके बता देती हूँ कि उस पीडीएफ में कौन से कौन से टॉपिक्स आपको पढ़ लेने हैं, prt के लिए कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं फॉर ईवीएस के सिलेबस के लिए और इसके साथ साथ मैथ्स के सिलेबस के लिए। तो आप इस क्लास को लास्ट तक देखिएगा, ये मत सोचिएगा कि हम, हमें पीडीएफ नहीं मिली है तो अब आपको इस वीडियो में अब आगे पीडीएफ देखने को मिलने वाली है। तो अभी मैं पीडीएफ से आपको ये सारा डिफाइन कर देती हूँ। अभी मैंने आपके साथ में डिस्कस किया था कि मैं आपको सारा सिलेबस जो है वो कंप्लीट रिटर्न फॉर्म में बताने वाली हूँ, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल रहने वाली है। इसमें जितने भी टॉपिक्स मैंने लिखे हैं सारे प्रीवियस ईयर को एनालाइज करके लिखे गए हैं, जिसमें से मोस्ट ऑफ टाइम जो है वो क्वेश्चन आए हैं। तो आप इन टॉपिक्स को भी कर लेते हैं तो भी आप ये लगाकर चलिए कि आपके 50 प्लस मार्क्स की जो है वो प्रिपरेशन यहाँ से तैयार हो जाएगी अगर आपने अच्छे से किया है तो। 60 मार्क्स का आपका जो ये सिलेबस है रहता है, जिसमें से 30 मार्क्स की आपकी ईवीएस रहती है और 30 मार्क्स का आपका मैथ रहता है। अगर हम ज़्यादा बात भी करें तो भी ऐसा लगाकर चलो, अगर आप इनको अच्छे से कर लेते हैं तब तो आपके 50 प्लस मार्क्स तो हैं ही हैं, अदरवाइज आप इसमें 45 प्लस मार्क्स तो ले ही सकते हैं।
तो यहाँ पर मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बता देती हूँ ईवीएस के लिए। यहाँ पर जैसे मैंने ईवीएस में कुछ टॉपिक्स लिखे हैं, जैसे ग्रीन हाउस गैस है, मैंने प्रीवियस ईयर का पेपर देखा था, उसमें ग्रीन हाउस गैसेस के क्वेश्चंस थे, ग्लोबल वार्मिंग से क्वेश्चंस थे, क्योंकि ये भी कहीं ना कहीं ग्रीन हाउस गैसेस से कनेक्ट होता है। एसिड रेन से क्वेश्चन पूछे गए थे, तो ये भी आपका इक्वली ही इंपॉर्टेंट है। और ये तीनों ही टॉपिक जो है मैंने आपको यूट्यूब पर भी करा दिए हैं। तो यूट्यूब पर हमारी जो है ईवीएस की रेगुलर क्लासेस हो रही हैं, अगर आपने नहीं देखी हैं तो आप उन्हें ज्वाइन कर सकते हैं। तीन क्लासेस मैं आपको करा चुकी हूँ और ये तीनों टॉपिक मैंने आपको करा दिए है और इन तीनों ही टॉपिक्स में से आपको क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेगा। ठीक है, 99% चांसेस है कि इन टॉपिक्स में से जरूर से जरूर क्वेश्चन होगा। इसके बाद जो ये फॉरेस्ट का टॉपिक, इसके बाद ये फॉरेस्ट का जो टॉपिक है ये आपका इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इसके बाद जो है ये एटमॉस्फेयर का टॉपिक है, ये आपका बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी टॉपिक है। ये वो लेयर्स वाला टॉपिक होता है जिसमें से हर बार क्वेश्चन आते हैं, जो हम पढ़ते हैं, जैसे स्ट्रेटोस्फीयर है, ट्रोपोस्फीयर है, समताप मंडल है, क्षोभ मंडल है, आयन मंडल है, ये वो वाला टॉपिक आपका। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये htet के साथ साथ Ctet में भी इंपॉर्टेंट रहते हैं। अब मान लो अगर आपने Ctet एक बार भी नहीं दिया तो भी अगर आप ये क्लासेस देख लेते हैं तो ये Ctet के लिए भी आपका इक्वली इंपॉर्टेंट रहेगा। इसके बाद प्लांट्स और एनिमल्स में से क्वेश्चन आते हैं, इस टॉपिक्स में से भी क्वेश्चन जरूर देखने को मिलता है। एनर्जी रिसोर्सेज में से भी आपका एक क्वेश्चन जरूर होता है, तो इसको भी देख लेना। जैसे रिन्यूएबल एनर्जी है, नॉन रिन्यूएबल रिन्यूएबल एनर्जी है, कोयला, पेट्रोलियम, इनसे क्वेश्चन आते हैं। तो ये सारे टॉपिक्स जो मैंने लिखे हैं ये सारे के सारे मैं आपको कराने वाली हूँ। इकोसिस्टम में से आपके दो से तीन क्वेश्चन आए हुए थे प्रीवियस ईयर में, एक ही पेपर में दो से तीन क्वेश्चन देखे देखे थे मैंने जो इकोसिस्टम से पूछे गए थे। और एक वो जो पिरामिड का क्वेश्चन होता है, पिरामिड वाला, एनर्जी का पिरामिड कैसा होगा, वन का पिरामिड कैसा होगा, ओशियन का पिरामिड कैसा होगा, तो ये सारे के सारे क्वेश्चंस जो है वो पूछे जाते हैं, तो इसको अच्छे से देख लेना, ये मैं करा दूंगी आपको। सभी एनवायरमेंट डेज, कौन से डे को कौन सा एनवायरमेंट डे मनाया जाता है, ये अच्छे से करना है। कन्वेंशन, जितने भी कन्वेंशन हुए हैं वो सब अच्छे से करने हैं। कन्वेंशन का मतलब हुआ कि जितने भी सम्मेलन हैं वो सभी आपको अच्छे से कर लेने हैं, तो ये सारे मैं आपको कराने वाली हूँ। अब मेजरमेंट के लिए, जैसे मेजरमेंट में मैंने लिखा है, जैसे आपसे पूछ लिया जाता है कई बार कि जैसे वो आर्द्रता होती है उसको मापने का यंत्र क्या है, ऐसे ऐसे क्वेश्चन जो है वो दो से तीन क्वेश्चन ऐसे क्वेश्चन आए हुए हैं आपके एग्जाम में। इसके बाद है यहाँ पर बर्ड्स, बर्ड्स में से क्वेश्चन आए हुए हैं। डिजीज में से क्वेश्चन पूछा गया था, एक क्वेश्चन देखा था मैंने, इस तरीके से ऑप्शन बनाए गए थे, पांच ऐसे थे और पांच ही उसका हमें मिलान करना था कि इसमें से कौन सा सही है, और वो बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं था, बेसिक क्वेश्चन था, तो ये भी मैं आपको करा दूंगी। ओजोन मैंने आपको करा दिया है, ओजोन लेयर, तो ये भी आप क्लास देख सकते हैं, तो ये कंप्लीट मैंने करा दिया और इसमें से क्वेश्चन आया हुआ है।
अर्थ जो होती है, अर्थ में से क्वेश्चन आया हुआ है। इसके साथ साथ जैसे प्लैनेट्स हैं, जितने भी टाइप के प्लैनेट्स हैं, कौन सा प्लैनेट बड़ा है, कौन सा छोटा है, इसमें से क्वेश्चंस देखे गए हैं। डिफोरेस्ट्रेशन में से क्वेश्चन आया हुआ है जो वनों की कटाई से रिलेटेड होता है। रेन वाटर हार्वेस्टिंग से क्वेश्चन है। पॉल्यूशन से आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं और टाइप ऑफ पॉल्यूशन से आपको भी इसमें से भी क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर है सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ये भी एक बार पढ़ लेना क्योंकि अभी जितने भी एग्जाम्स हुए ना सभी में इस टॉपिक में से क्वेश्चन आया है, तो मुझे ऐसा लगता है कि ये वाला जो टॉपिक है ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। इसके साथ साथ जैसे ओशियन है, समुंदर है, समुंदर का इकोसिस्टम जो है वो आपको जरूर पढ़ लेना है, तो ये भी आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। टाइड्स में से पढ़ लेना क्वेश्चन। इलिप्स, इलिप्स मतलब जो ग्रहण लगता है, सूर्य ग्रहण है, चंद्र ग्रहण है, इसमें से भी आपको क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा। जितनी टाइप की गैसेज हैं जो हमारे एनवायरनमेंट में पाई जाती हैं, ये सारी आपको अच्छे से करनी है। तो यहाँ से आपका थर्टी मार्क्स का जो ईवीएस का सिलेबस है वो कंप्लीट हो जाएगा और ये आपको बहुत ही अच्छे से कर लेना है। इसके बाद मैं आपको मैथ्स के कुछ टॉपिक्स बता देती हूँ जो मैंने एनालाइज किए हैं, जो देखे हैं, जो आपके एग्जाम पेपर में पूछे गए हैं। तो यहाँ पर बात कर लेते हैं, पहला टॉपिक है आपका ये नंबर सिस्टम का। तो नंबर सिस्टम में से आपके दो से तीन क्वेश्चन मैंने देखे थे, तो ये आपको बहुत अच्छे से करना है। रेशो का क्वेश्चन आप मैंने देखा था, रेशो भी पूछा गया है, प्रॉफिट लॉस से क्वेश्चन पूछे गए हैं। इसके बाद ज्योमेट्री कंप्लीट करनी है आपको, क्योंकि आपका जो मैंने एग्जाम पेपर देखा है ना prt वाला, उसमें आपके ये क्वेश्चन जो है वो बहुत ज़्यादा पूछे गए हैं। एटलीस्ट फाइव क्वेश्चन तो मैंने देखे ही देखे थे कि फाइव से सिक्स क्वेश्चन जो है वो आपके इन टॉपिक्स में से हैं। जैसे आपका स्पीयर है, सिलेंडर है, कोन है, रेक्टेंगल, ट्रायंगल, सर्कल, ये जितने भी टाइप्स के होते हैं ये सारे ही आपको पढ़ने हैं। और इनमें से आपके क्वेश्चन पेपर में फाइव टू सिक्स क्वेश्चंस पूछे गए हैं, तो ये आपको बहुत ही अच्छे से कर लेने हैं। इसके साथ साथ यहाँ पर H C F L C M में से क्वेश्चन पूछा गया और आगे भी आपके एग्जाम में जरूर H C F L C M से क्वेश्चन आएगा। दो क्वेश्चन मैंने देखे थे प्रोबेबिलिटी के, एक ही पेपर में दो क्वेश्चन पूछे गए थे प्रीवियस ईयर में। टाइम एंड वर्क से क्वेश्चन था, ठीक है, मीन मोड मीडियन, इसको तो डबल स्टार लगा लो, ये हर बार ही पूछा गया मीन मोड मीडियन वाला। फैक्टर्स वाले में आपसे प्राइम फैक्टर्स पूछ लेगा, को प्राइम फैक्टर्स पूछ लेगा, ठीक है। तो ये वाले क्वेश्चन जो है ये भी आपको बहुत अच्छे से फैक्टर वाला टॉपिक जो बहुत अच्छे से कर लेना है। डिविजिबिलिटी जो रूल होता है डिविजिबिलिटी वाला, कि कौन सा किससे डिवाइड होगा कौन सा नहीं होगा, ये इस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो ये भी आपको अच्छे से करना है। एवरेज का टॉपिक अच्छे से करना है। इसके बाद जैसे वो क्वेश्चन होते हैं जैसे x plus one by x is equal to find out the value, तो यहाँ पर कुछ नंबर दिया जाता है, फिर x minus one by x करके इसकी वैल्यू पूछी जाती है। तो इस टाइप के क्वेश्चन जो है वो तीन से चार क्वेश्चन जो थे वो ये फाइंड वैल्यू वाले पूछे गए थे। तो यहाँ पे आपका जो मैथ का थर्टी मार्क्स का सिलेबस है ये कवर हो जाएगा।
इसके साथ अगर आपका कोई और टॉपिक पढ़ने का मन करे तो आप उन्हें भी पढ़ सकते हैं, तो आपका एक्स्ट्रा हो जाएगा, इससे आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है। ये सारा का सारा पीडीएफ जो है मैंने सारा प्रीवियस ईयर पर एनालाइज किया है। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप मेरा टेलीग्राम चैनल जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। इसके साथ साथ comment सेक्शन में मैं मेरा टेलीग्राम चैनल जो है वो पिन कर दूंगी, तो आप वहां से जाएंगे तब आपको ये सिलेबस वाली पीडीएफ जो है वो मिल जाएगी, ठीक है। तो अब अगर आपको ईवीएस करना है तो ईवीएस हमारे चैनल पर डेली क्लासेस होती है। ईवीएस की तीन क्लास मैंने करा दी हैं और इन तीन क्लासेस में से आपके देखना क्वेश्चन जरूर आएंगे। जिसने भी क्लास देखी है एग्जाम के बाद वो जरूर कहेगा कि इसमें से क्वेश्चन आए थे। और ये सारी ईवीएस मैंने बहुत अच्छे से लिखी हुई है, तो आप इनको देख सकते हैं, ठीक है। तो मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको किसी भी तरीके का डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हो। सीडीपी की क्लासेस हमारे चैनल पर डेली हो रही हैं और थोड़े दो चार दिन में मैं आपको सीडीपी के सारे नोट्स भी प्रोवाइड कराने वाली हूँ। कंप्लीट पीडीएफ अगर किसी को चाहिए हो तो वो ले सकता है। उसके लिए मैं आपको बता दूंगी कि ये पीडीएफ आपको कहाँ पर मिलेगी। जब मैं ये पीडीएफ कंप्लीट बना दूंगी तब मैं आपको इसके बारे में बताऊंगी कि आपको ये पीडीएफ कहाँ मिलने वाली है। तब तक दो तीन दिन के लिए आप इसका वेट कर लो, ठीक है। तो अब मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट हमारी स्ट्रेटेजी टॉपिक स्टडी मटेरियल के साथ। तब तक आप हमारे चैनल के साथ बने रहें। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को शेयर नहीं किया तो शेयर कर दीजिए।